नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Indian recipes with Seema में आपका स्वागत है। यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मैं ढोकला बनाने का सबसे आसान तरीका बताने जा रही हूँ। प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और घर में इस गुजराती डिश को बनाकर सबको खिलाएं और मुझे कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ढोकला बनाने के लिए चाहिए 250 ग्राम बारीक बेसन, दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल, हरी धनिया, चार से पाँच हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, थ्री टीस्पून नींबू का रस, वन टीस्पून मस्टर्ड सीड्स, one fourth teaspoon हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून इनो या खाने का सोडा, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून शुगर, आवश्यकता अनुसार पानी। ढोकला बनाने के लिए चाहिए 250 ग्राम बेसन। बेसन को अच्छे से छान लें ताकि इसमें गुठलियाँ हों वो ख़त्म हो जाएं और बारीक बेसन का ही यूज़ करें, तभी आपका ढोकला अच्छा बनेगा। इसे मिक्सिंग बाउल में ले लें। इसमें हाफ टी स्पून नमक डालें, हाफ टी स्पून खाने का सोडा लें, इसमें हाफ टी स्पून चीनी डालें और वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर का यूज़ करें। इससे ज़्यादा हल्दी पाउडर ना डालें, नहीं तो ढोकले का कलर बदल जाएगा। इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करें और इसे मिक्स करें। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इसे इस तरीके से एक ही डायरेक्शन में घुमाएं। लगभग दो से तीन मिनट तक इस तरीके से मिक्स करें आप। ऐसा करने से बेसन हल्का हो जाता है। इसे पतला नहीं रखना है और ना ही तो ज़्यादा गाढ़ा। यदि गाढ़ा रखेंगे तो ये फूलेगा नहीं और सॉफ्ट नहीं बनेगा अपना ढोकला। इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि इसका बैटर इस तरीके का रखें। इसे लगभग आधा घंटे के लिए रख दें ताकि बेसन अच्छे से फूल जाए। आधा घंटे बाद इसमें टू टीस्पून रिफाइंड ऑयल डालें। ऑयल डालना ज़रूरी होता है क्योंकि इससे ढोकला में मॉइस्चर आ जाता है। यदि ऑयल नहीं डालेंगे तो ढोकला खाने में बेसन बेसन सा लगेगा और मुंह में चिपकेगा। इसमें वन टीस्पून नींबू का रस ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स करें आप। अब इसमें हाफ टी स्पून इनो डालें, देखिए इतना, और इसे मिक्स करें। इसे ज़्यादा देर तक मिक्स नहीं करना है, करीब आठ से दस सेकंड ही मिक्स करना है। और इनो डालने के बाद इसको रखना नहीं है, इनो तुरंत काम करता है। ढोकले को बनाने के लिए आपके पास केक टिन या इस तरीके से स्टील का डिब्बा, रोटी का डिब्बा या थाली वगैरह हो तो आप किसी में भी शेप दे सकते हैं। आपको जिस बर्तन में भी बनाना है उसमें ऑयलिंग करें। इसमें वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल डाला और उसे अच्छे से चारों तरफ फैला दिया।
बर्तन में अच्छे से ऑयल लगाते हैं तो ये ढोकला चिपकता नहीं है। अब इस बैटर को इस बर्तन में पलट दें। ध्यान रखें, ये बैटर गाढ़ा नहीं होना चाहिए। गाढ़ा होगा तो ढोकला अच्छा नहीं बनेगा। इसे थोड़ा इस तरीके से टैप करें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। स्टीम में पकाने के लिए कढ़ाई या जिस भी बर्तन में आपको पकाना है उसमें आप 250 से 300 ml या लगभग एक गिलास पानी लें और उसके ऊपर इस तरीके से आपके पास स्टैंड हो तो वो रख दें या नहीं तो कटोरी रख सकते हैं। इसे दो से तीन मिनट तक गर्म होने दें। ये पानी गर्म हो गया है। अब इसे इसमें रख दें और इसे 15 से 20 मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम करके पकाएँ। तेज में नहीं पकाना है, इस बात का ध्यान रखें आप और इसे ढककर रख दें। जब तक हम ढोकले के लिए तड़का तैयार करेंगे, फ्राई पैन में दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल लें, इसे गर्म होने दें। देखिए इतना ऑयल यूज़ किया है। ऑयल जब गर्म हो जाए तब इसमें हाफ़ टेबल स्पून राई या सरसों डालें और इसे अच्छे से चटकने दें। यहाँ पर पाँच से छः हरी मिर्च को बीच से कट कर लिया है और कढ़ी पत्ता आठ से दस कढ़ी पत्ता यूज़ कर रहे हैं। इसे इस ऑयल में डाल दिया और इसे पाँच से दस सेकंड हल्का फ्राई होने दें। इसमें एक गिलास या लगभग 200 ml पानी डालें और जब इसमें पानी डालते हैं तो उस टाइम इसको ढकना है ताकि हमारे ऊपर छींटे ना आए। फ्रेंड्स, यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसमें हाफ़ टी स्पून चीनी डालें, हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करें। ये बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट खट्टा मीठा पानी बनकर तैयार होगा ढोकले का। इसमें टू टेबल स्पून नींबू का रस ऐड कर दें और इसे अच्छे से पकाएँ लगभग एक से दो मिनट। लगभग पंद्रह मिनट के बाद इसे खोलकर देखा पका या नहीं, चेक करने के लिए चाकू या चम्मच का यूज़ करें आप। यदि ये बैटर चाकू में नहीं लग रहा है, चाकू हमारी साफ आ रही है तो ये पककर तैयार है, इसे निकाल लें। यदि ये पका नहीं है तो इसे पाँच मिनट तक ढककर और पकाएँ। अब इसको किसी भी प्लेट में निकालें, इस तरीके से पलटाएँ और इसे हल्का सा हाथ से प्रेस करें तो ये आराम से निकल जाएगा। ये देखिए बनकर तैयार है, ये पानी भी बनकर तैयार हो गया है। अब जब पानी ठंडा हो जाए और ये ढोकला भी ठंडा हो जाए, उसके बाद इसको ऐसे पीस पीस में कट कर लें और इसके ऊपर ये पानी डाल देंगे। जो मसालेदार चटपटा पानी बनकर तैयार हुआ है, ये हमारे ढोकले बनकर तैयार हैं। ये देखिए इस तरीके से आप इसमें पानी डाल दें। मसालेदार, ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में रेसिपी। आप ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स मेरे बताए हुए तरीके से। ओके फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.